Hello my dear friends, welcome to my YouTube channel. BPSC Bihar शिक्षक प्राइमरी लेवल, जिसमें मेंस एग्जाम में 120 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, जिसमें इतिहास, भूगोल, इन सब सारा चीज़ का रहेगा। बीपीएससी के चेयरमैन अतुल प्रसाद का कहना है कि एससीईआरटी में से ही प्रश्न आएंगे। तो एससीईआरटी के जो पुस्तकें हैं यानी सिक्स टू ट्वेल्व की, हम लोग एक एक करके सारे चैप्टर को यहाँ करते जाएंगे और इतिहास, ज्योग्राफी और पॉलिटिकल साइंस सारा चैप्टर करते हुए आपको प्रैक्टिस सेट भी करवाते रहेंगे। ठीक है, प्रैक्टिस सेट अभी पीडीएफ में बन के तैयार हो रहे हैं, बहुत जल्द वो भी आपको आते रहेंगे। ठीक है, देखिए मैंने सब इम्पोर्टेंट स्मरणीय तथ्य एक पुस्तक से लिया गया और ये सारा स्मरणीय तथ्य है जिससे आपको हेल्प मिलेगा, मदद मिलेगा। कोई भी पुस्तक से अधिकतर आप अगर नहीं खरीद सकते हैं तो कोई बात नहीं है, आप इस यूट्यूब चैनल को फॉलो कर लेंगे तो आपका हर एक प्रैक्टिस कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखते हैं और कुछ एक साथ ही साथ इन प्रश्नों का प्रश्न भी देखते हैं। अब जाहिर सी बात है कि class 6 की पुस्तक है तो कम से कम बच्चों के अमाउंट मतलब मात्रा में उनको ज्ञान दिया जाएगा ताकि कम से कम से सारा चीज़ हो, लेकिन सिक्स टू ट्वेल्व तक करते करते आपको बहुत सारी नॉलेज हो जाएगी। और हमको नहीं लगता है कि इससे बाहर प्रश्न आएगा, क्योंकि एस सी ई आर टी बार बार बोला जा रहा है कि एस सी ई आर टी से ही प्रश्न आएंगे। देखिए, अतीत का अध्ययन ही इतिहास है। ये सबसे पहला अध्याय है क्लास छः का, अतीत से वर्तमान, यानी अतीत से वर्तमान का, और पहला चैप्टर है हमारा अतीत, ठीक ना, यानी our past. तो अतीत का अध्ययन ही इतिहास है। इतिहास किसे कहते हैं? तो अतीत का अध्ययन ही इतिहास है। विभिन्न क्षेत्रों में इतिहास अलग अलग होते हैं। ठीक है, विभिन्न क्षेत्रों में इतिहास जो है ये अलग अलग होते हैं। अब विभिन्न विद्वानों ने इतिहास के बारे में अलग अलग नाम दिया। अधिकांश ने इसे हिस्टोरिया, ठीक ना, यहाँ पर आपके प्रश्न बन रहे हैं, प्रश्न में हमने कुछ बनाया भी है जो नीचे लिखा गया है वो आप करके उससे भी आपको फायदा होगा और साथ ही साथ पढ़ते पढ़ते फायदा होगा। तो हिस्टोरिया शब्द का रूपांतर माना गया है, ठीक ना, हिस्टोरिया शब्द का रूपांतर माना गया है क्योंकि समय हम लोग के पास कम है और समय कम है तो आप एक एक लाइन करके पुस्तक पढ़ नहीं सकते, तो आपको इम्पोर्टेंट पॉइंट्स आपको हर चैप्टर के पढ़ने होंगे ताकि आपको क्लियर होते जाएगा चैप्टर। तो हिस्टोरिया शब्द का रूपांतर माना गया है। इस शब्द के जन्मदाता जो हैं हेरोडस थे। इस शब्द के जन्मदाता कौन थे? हेरोडस थे। यूनान के हेरोडोटस को इतिहास का जनक माना जाता है। अब इतिहास का जनक किसे माना जाता है? तो हेरोडोटस को माना जाता है, ठीक ना। और हेरोडोटस ने इतिहास शब्द ये किससे रूपांतरित मिला? हिस्टोरिया शब्द से रूपांतरित मिला, ठीक है।
अब देखिए, वर्तमान में इतिहास जो है ये एक सामाजिक विषय है। इसमें मनुष्य के द्वारा किए गए कार्य, उसकी उपलब्धियां, उसके उत्थान तथा पतन, उसके विचार आदि का अध्ययन होता है। इन्हीं सब सारे चीज़ों का अध्ययन होता है जो इतिहास कहलाता है। अब इतिहास के अध्ययन में बहुत सारी घटनाओं को एकत्रित किया जाता है। घटनाओं के विषय में कब, कहाँ, कैसे और क्यों जैसे प्रश्नों का समाधान निष्पक्ष, वैज्ञानिक तथा कालानुक्रम पद्धति में ढूंढा जा सकता है। यानी इतिहास, आप अगर पहले के बातों को सोचिएगा तो सोचिएगा इतिहास कब से होगा, कहाँ से मतलब ऐसे चीज़ें पता चली, कैसे हुआ, आखिर क्यों हुआ, तो इन सब सारे चीज़ों में। और क्लास छठवीं की बिहार बोर्ड की जो क्लास छठवीं की दूसरी जो आपकी पाठ है वो यही है, कब, कहाँ, कैसे, क्यों, ठीक ना, तो यही है। तो इसमें समाधान पद्धति में ढूंढा जा सकता है। अब इतिहास के अध्ययन इतिहास के अध्ययन के तहत विभिन्न पहलुओं पर विचार किया जाता है, जैसे राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक, सांस्कृतिक, बौद्धिक, अंतर्राष्ट्रीय संबंध, संसदीय, सैनिक, औपनिवेशिक आदि। बहुत सारे चीज़ों को इससे पता किया जाता है कि आज से पहले इतिहास में अनेकों प्रकार के जो पहलुए हैं उनमें क्या-क्या घटित हो गया है, राजनीतिक तौर पे क्या थी, सामाजिक तौर पे क्या थी, पैसे के लिए आर्थिक तौर पे क्या थी, उस समय का सांस्कृतिक क्या था, बौद्धिक क्या था, तो ये सब अंतर्राष्ट्रीय संबंध हमारे क्या थे, यानी उस समय के क्या थे, सारा चीज़ संसदीय प्रणाली उस समय की कैसे थी, कैसे कैसे आज काम कर रहा है, तो सारा ये सब इतिहास से हो गया। यानी आप जानते हैं कि जो बातें हमारे पीछे की घटित हो गई, जो पहले हो गया, वो अब हमारा एक हिस्ट्री बन गया, एक हमारा इतिहास के तौर पर आगे भविष्य में वो आकर लोगों को ये सीख देगा। तो इतिहास के अध्ययन का बड़ा महत्व है कि इससे अतीत में की गई गलतियों को वर्तमान में सुधारा जा सकता है, ठीक ना। यही इतिहास का मेन फैक्ट है। जैसे कि हम सभी अभी बैठे बैठे बहुत सारे इतिहास में जो भी घटित हो गए हैं, महापुरुषों के द्वारा, नेताओं के द्वारा, अनेकों प्रकार के जो दार्शनिक विचारक हैं उनके द्वारा घटित हो गए हैं, तो लोग उन सभी के बातों को लेकर आज क्या करते हैं, सोचते हैं कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, उन्होंने ये जो फैसला किया था ये गलत था, ऐसा नहीं होना चाहिए। तो इससे क्या है कि उन सारी गलतियों को लेकर हम आज उस चीज़ों को सुधार कर रहे हैं कि ऐसे नहीं होना चाहिए। अब मान लीजिए कि कुछ लोगों के द्वारा ए, लोगों के द्वारा अपने लालची स्वाभी स्वावलंबी की तरफ पे उन्होंने क्या किया कि अंग्रेज़ों के तहत अंग्रेज़ों के उन्होंने गुलामी प्रक्रिया में साथ दिया, या तो उससे क्या हुआ, हमारा देश गुलाम हो गया। अब सोचिए अगर कोई आज के समय में वैसे लोग आएंगे ईस्ट इंडिया कंपनी करने के लिए, ऐसे करने के लिए, तो बहुत सारी पॉलिसी इन सब सारे चीज़ों के हम लोग करेंगे, आर्गुमेंट यानी बहुत सारा चीज़ों करेंगे तब ना जाकर ऐसा होगा, नहीं तो ऐसा थोड़ी होगा कि हम लोग दे देंगे। ऐसा भी होगा कि जब ऐसा करने लगेंगे तो भगा भी दिया जाएगा। तो ये सब इतिहास में हम लोग गलती दोबारा अब नहीं कर सकते, इसीलिए क्यों? क्योंकि पहले हम लोग के साथ घटित हो गया है, इसीलिए हम लोग नहीं कर सकते। समस्याओं के हल को ढूंढा जा सकता है, अतीत के आधार पर हम भविष्य का निर्माण कर सकते हैं, ये भी हम भविष्य का अपना निर्माण कर सकते हैं, जो कैसे कैसे अतीत बीत रहा, आगे क्या क्या होगा, और अपनी धरोहर को समझ सकते हैं, ये सब सारी चीज़ों कर सकते हैं। ठीक है, तो ये आपका चैप्टर वन की महत्वपूर्ण बातें थी जो महान व्यक्तियों और, और अधिक से अधिक लोगों से हम लोग को उपदेश से प्रेरित करती हैं। इस आपके क्लास में दो चैप्टर का हम लेकर आए हैं और अगले चैप्टर में हम लोग साथ ही साथ लेकर आएंगे। वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइएगा, ताकि मैं इस सेशन को हमेशा कंटिन्यू करते हुए सिक्स टू टेन तक ट्वेल्व तक लेकर आ जाऊं। चलिए देखिए, कुछ वस्तुनिष्ठ प्रश्न है, ठीक ना, जो कि इसमें नहीं है, वो बाहर से हैं, तो वो भी आप समझ लीजिए ताकि आप लोगों को जानकारी प्राप्त होगी। इतिहास शब्द की उत्पत्ति किस शब्द से हुई है? तो ये लैटिन शब्द से इसकी उत्पत्ति हुई है। अब आपने समझ चुके हैं कि इतिहास सब हिस्टोरिया से लिया गया है और इतिहास के जनक जो हैं हेरोडोटस हैं, जो इतिहास के जनक भी जाने जाते हैं। अब देखिए आपका प्रश्न है, किस काल में किस काल का लिखित विवरण उपलब्ध होता है उसे क्या कहा जाता है? किसी काल का लिखित विवरण पर उपलब्ध होता है तो उसे क्या कहा जाता है? तो उसे ऐतिहासिक काल कहा जाता है, यानी ऑप्शन नंबर बी यानी ख इसका सही हो जाएगा। अशोक ने अभिलेख किस लिपि में खुदवाए हैं? तो अशोक ने अभिलेख जो है वो ब्राह्मी लिपि में खुदवाए हैं। ये भी आपके ऑप्शन में सारा चीज मिल गया, तो यानी फैक्ट सारा आपको पता चल जाएगा जितने इंपॉर्टेंट प्रश्न इससे बनने वाले हैं और जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स होगा, कोई आपसे छूटेगा नहीं। आगे देखिए, ये कुछ आपके सरकारी पुस्तक में कुछ खाली स्थान दिए गए हैं जो कि पढ़िएगा तो इससे भी आपका कुछ जीके यानी इतिहास के क्वेश्चन को फैक्ट को क्लियर करता जाएगा। अब इतिहास के जनक किसे कहा जाता है? तो आपने पढ़ लिया है, हेरोडोटस को कहा जाता है। प्राचीन वस्तुओं को के तिथि निर्धारण को, यानी अगर उसका उम्र निकालने के लिए क्या किया जाता है तो कार्बन चौदह पद्धति के अनुसार उससे हम लोग निकाल सकते हैं, जिस इसको उस पद्धति को कहा जाता है। अशोक के अभिलेख अभी आपने पढ़ा कि ब्राह्मी लिपि में होता है। मेगास्थनीज एक जो था वो छठवीं किताब में उसको विजेता के द्वारा कहा गया है। और सारनाथ जो है यह अशोक स्तंभ है, ठीक ना, और सारनाथ में अशोक स्तंभ जो है अवस्थित है, ये आपको बताया गया है। और सारनाथ वाराणसी में है, ठीक है। तो इन सब सारी बातों को चैप्टर वन में क्लियर किया गया था, यहाँ तक आपको क्लियर होगा। अब आइए हम लोग चैप्टर टू से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यानी जो महत्वपूर्ण तथ्य हैं उन सब सारे पॉइंट्सों को पढ़ते हैं और साथ ही साथ फिर जाकर ऐसे ही क्वेश्चन को करते हैं।
देखिए, चैप्टर का नाम है आपका छठवीं के दूसरे चैप्टर जो है आपका, उसका नाम है क्या, कब, कहाँ और कैसे। ये चैप्टर का ही नाम है। तो क्या, कब, कहाँ और कैसे चैप्टर का नाम है, ये क्या होता है? तो उपलब्ध सामग्री से अतीत की घटनाओं के क्रमबद्ध अध्ययन को इतिहास कहते हैं। अब इसका अध्ययन करने वाले को इतिहासकार कहते हैं। इतिहास की अतीत की घटनाओं को उनके समय के अनुसार व्यवस्थित करता है। इस पद्धति को क्रोनोलॉजी कहते हैं। ठीक, अगर इतिहास को मतलब सही ढंग से यानी ईस्वी बाई ईस्वी, तारीख दिनांक बाई दिनांक से अगर सबको किया जाएगा तो क्रोनोलॉजी कहला जाएगा, एक कालक्रम कहा जाएगा, यानी समय का कर्म, उसका कर्म एक सीरियल वाइज में उसको दर्शा दिया गया तो उसको क्रोनोलॉजी कहा जाता है। ठीक है, आगे देखिए, इतिहास जानने के दो प्रमुख स्रोत हैं, यानी इतिहास को दो प्रमुख स्रोत से आप समझ सकते हैं, एक पुरातात्विक तात्विक और एक साहित्यिक अभिलेख, ठीक ना, जो कि आप इन चीज़ों से समझ सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए कि इन सब सारे बातों में कैसे हो सकता है, चट्टान है, स्तंभ है, तामपत्र, सिक्के आदि पर लिखी गई बातें। अब इतिहास जानने के दो प्रमुख स्रोत यूं हैं कि पुरातात्विक यानी पुरानी चीज़ें। अब जैसे कि इतिहास को समझने के लिए बहुत पहले के द्वारा, अंग्रेजों के द्वारा, जैसे मान लीजिए इतिहास है तो अनेकों प्रकार के उन्होंने इस अभी हमारे भारतवर्ष में बहुत सारी चीज़ें बना कर गए हैं जो अभी तक विराजमान है, उन सब सारी चीज़ों को अभी तक उसके प्राप्त हो रहे हैं। तो उन सब चीज़ों से आप समझ सकते हैं कि ये जो अभी कृति बनी हुई है किसके द्वारा बनाया गया है, कैसे क्या हुआ है। तो एक पुरातात्विक पुरानी चीज़ें हो गई, जिन पुरानी चीज़ों से, या मान लीजिए कि समय पहले के समय में कोई आपको चीज़ मिली, कोई सिक्के मिल गए, तो उससे हमको समझ में आ जाएगा कि जैसे अकबर का कोई सिक्का मिल गया और अकबर के सिक्का मिला तो उससे हमको प्राप्त हुआ कि अकबर के सिक्का जो है, अकबर क्या करता था कि उस समय भी अपने सिक्के पर राम और सीता जी की तस्वीर को बनाकर राम सीए लिखवाता था, ठीक ना। और अनेकों प्रकार के, जैसे केरल में हम देख रहे हैं, केरल में अगर देखिएगा तो उस पर क्या किया जाता था, उन राजाओं के प्रति वीर केरलस्य, इन सब सारे चीज़ों को लिखा जाता था, जिससे नागरी लिपि होने का साक्ष्य प्राप्त होता है उस समय। तो ये सब सारे क्या होते हैं, ये पुरातात्विक हो गया। साहित्यिक जो लिखने के आधार पर इन सब सारी चीज़ें, तो ये सब पुरातात्विक हैं जो इन सब चीज़ों से पता चल सकता है। इससे हम प्रमुख तिथि, घटना, राजा तथा उसका शासनकाल, सामाजिक एवं आर्थिक स्थिति को जान सकते हैं। इन सब सारी बातों को हम लोग जान सकते हैं, समझ सकते हैं।
आगे देखिए, साहित्यिक स्रोत में क्या क्या हो सकता है। साहित्यिक स्रोत में पांडुलिपि, जो पहले के ब्राह्मणों द्वारा, बहुत सारे लोग विद्वानों के द्वारा लिखा गया है, धार्मिक ग्रंथ लिखा गया है, नाटक लिखा गया है, कविताएं, महाकाव्य आदि, ये सब इतिहास है। इन सब चीज़ों से समझ सकते हैं कि पहले क्या होता था, क्या नहीं होता था। अब जैसे बहुत प्रकार के हैं, पंच परमेश्वर जैसे किताब को ले लीजिए, या अगर उससे भी पहले लेते हैं तो मुल्क राज आनंद के द्वारा अनटचेबल जो है छुआछूत, वो समझ सकते हैं, जिससे ये सब साफ समझ में आता है। क्लास बारहवीं में अगर हिंदी पढ़े होंगे तो उसमें एक जूठन होगा जो ओम प्रकाश वाल्मीकि के द्वारा होगा, तो उस जूठन से हम समझ सकते हैं कि इस साहित्यिक दौर में मतलब पहले का इतिहास लोगों के द्वारा जो दलित महादलित थे उनके प्रति क्या क्या अत्याचार हुआ करती थी, वो सब इतिहास के प्रति सारी चीज़ें हो गई। अब ये प्राकृत संस्कृतिक तमिल भाषा में लिखे गए हैं, अनेकों भाषाएं में लिखी गई हैं। राजनीति शास्त्र, विज्ञान तथा व्याकरण पर भी रचनाएं की गई हैं। ठीक है, विज्ञान है, बहुत सारी चीज़ें की गई हैं, व्याकरण है, तो ये सब सारी चीज़ें इन स्रोतों से अतीत की बातें तथा घटनाएं मालूम होती है। बहुत सारे हैं राजनीति शास्त्र के बारे में, अर्थशास्त्र के बारे में चाणक्य के द्वारा, चरक के द्वारा, पाणिनि के द्वारा, तो अनेकों ग्रंथों से ये सब सारी बातें पता चलती हैं। प्राप्त सिक्कों से भी राजा तथा उसके शासनकाल, उसकी रुचि आदि की जानकारी मिलती है। सिक्के विभिन्न धातुओं जैसे कांसा, सोना, चांदी के बनते थे। सिक्कों से विदेशी व्यापार की जानकारी भी मिलती थी। यानी उन सब सारे चीज़ों से। अभी देखिए हाल ही में क्या हुआ कि अभी इतिहास मतलब आगे चलकर ये बन सकता है, जैसे कि हाल ही में संसद भवन का निर्माण हुआ। संसद भवन के निर्माण के दिन क्या हुआ, सिक्के का प्रचलन किया गया पचहत्तर रुपये का, जिसमें उसकी तस्वीर थी। तो वही सिक्का आगे चलकर उस चीज़ को क्या करेगा, एक इतिहास के तौर पर दर्शाएगा। और वही पहले के लोग करते थे, पहले कुछ भी चीज़ होता था तो उसके लिए एक अंकित सिक्के करवाते थे, जिससे वो इतिहास के तौर पर अनेक चीज़ों को दर्शाया जाता था। ठीक ना, तो ये सब सारी चीज़ें। आगे देखिए, कहा जा रहा कि इतिहास में तिथि का महत्व होता है, यानी इतिहास में तिथि का महत्व होता ही है। अब जिस इतिहास यानी जो कहानी पहले की है और उस कहानी में यही नहीं पता चले कि ये कब घटित हुई, तो उस कहानी का क्या फ़ायदा, होने का क्या फ़ायदा, या उससे पता ही नहीं चल पाएगा कि यह कहानी कब घटी है। तो तिथि का होना बहुत महत्व है। तो पहले तिथि जो है यह दो आपको आकार में कभी भी ऐसे चीज़ों में इतिहास के पन्नों में मिल जाएगी। यानी तिथि की गणना ईसा पूर्व यानी बीसी, जिसका अंग्रेजी में कहते हैं बिफोर क्राइस्ट, और ईसा के जन्म के बाद, और एक एडी होता है जिसको एंडो डोमिनी कहा जाता है पूरा नाम। तो एंडो डोमिनी जो होता है ये ईसा के जन्म के बाद होता है। अगर कहीं पर छः सौ नवासी एडी लिखा है तो आप समझिए कि ये ईसा के जन्म के बाद है, यानी ईसा मसीह के जन्म के बाद घटना घटी है। अगर तिथि की गणना के अनुसार बीसी कहीं लिखा है तो ईसा जन्म के पूर्व लिखा गया।
अब इतिहास को तीन काल में बांट दिया गया है, ठीक है, प्राचीन, मध्य तथा आधुनिक। ठीक है, ये क्लास छठवीं के अनुसार है, प्राचीन, मध्य तथा आधुनिक। आगे चलकर ये तीनों अलग अलग में बढ़ जाते हैं, लेकिन अभी इनमें ये नई चीज़ों को बांटा जाएगा। तो प्राचीन, मध्य तथा आधुनिक स्रोतों में ये अलग अलग काल में बढ़ जाता है। जिस काल की जानकारी का कोई स्रोत उपलब्ध नहीं है उसे प्रागैतिहासिक काल माना गया है। यानी जिस काल की जानकारी नहीं है, कोई पता ही नहीं गया, तो प्रागैतिहासिक काल माना गया है। इस काल को, ये चीज़ों को माना गया है। अब आरंभिक मानव जो है, यानी शुरुआती मानव, उस समय का मानव जो इसको क्या होता था, खानाबदोश जीवन व्यतीत करता था। खानाबदोश वो लोग होते हैं जो एक जगह से दूसरे जगह, यानी उनका एक शेल्टर जो होता है, आवास जो होता है, वो निश्चित नहीं होता है, एक जगह से दूसरे जगह और अनेक जगहों पर इधर उधर भटकते रहते हैं। तो जंगलों की उसे अच्छी जानकारी थी, इसलिए अपने जंगलों में एक जगह से दूसरे जगह सारे चीज़ों में अलग अलग जगह पर हुआ करता था। अब देखिए, जंगल में मिले फल, जड़ तथा अन्य उत्पाद का प्रयोग भोजन के लिए मनुष्य करता था। वह जानवरों का शिकार करता था, भोजन का वह संग्रह करता था, इस कारण उसे संग्राहक कहा गया। यानी उस तरह से उस संग्राहक हो गया, कंज्यूमर हो गया, क्योंकि वो भोजन को लेता था, कंज्यूम करता था, तो संग्राहक कहा गया। प्रागैतिहासिक काल काल में मनुष्य नदी तथा पहाड़ियों के निकट रहता था। नदी के किनारे कृषि का विकास हुआ। तो आप कृषि का विकास कहाँ हुआ? तो नदी के किनारे कृषि का विकास हुआ। आरंभ में गेहूं, जौ तथा चावल की खेती होती थी। जहाँ खेती होने लगी वहाँ गांव बस गए। अब जहाँ खेती होने लगी, लोग रहने लगे, गांव बस गए, वहाँ धीरे धीरे लोग वहाँ पर रहने लगे। अब देखिए, कृषि के विकास ने नगरों को जन्म दिया। उत्तर भारत में अनेक नगरों का विकास हुआ। ठीक है, तो ये आपके महत्वपूर्ण तथ्य जो थे वो आपके पाठ संख्या दो के कब, कहाँ, कैसे के थे। अब देखिए, इनमें जो कुछ आपको अभ्यास प्रश्न है उन प्रश्नों को देख लेते हैं। मिट्टी के बर्तन बर्तन की प्राचीनता निर्धारण किस विधि से करते हैं? तो इससे पहले के पाठ में पढ़े कि कार्बन चौदह पद्धति से उम्र निर्धारण किया जा सकता है। आगे देखिए, उत्तर भारत को दक्षिण भारत में कौन पर्वत अलग करता है? तो इसका उत्तर है विंध्य पर्वत अलग करता है। तीसरा है, चावल का प्राचीन प्रमाण कहाँ से मिलता है? तो यह मेहरगढ़ से मिलता है। खाली स्थान कुछ दिए गए हैं कि अब देखिए, खाली स्थान है कि मगध क्षेत्र के अधीन विशाल साम्राज्य की स्थापना हुई। तो कहाँ हुई? तो मगध क्षेत्र के अधीन हुई। भौगोलिक दृष्टिकोण से भारत को चार भागों में विभाजित किया जा सकता है।
डॉक्टर स्पूनर ने कुम्हार, कुम्हार नामक स्थान की खुदाई करवाई। अब घ है, आधुनिक काल का प्रारंभ 18वीं शताब्दी के उत्तरार्ध से हुआ। अंगा है, महापाषाणी संस्कृति का निर्माण ब्रह्मगिरी नामक स्थान पर 3000 पर पूर्व भारत के लोगों ने किया। अब देखिए यहाँ कुछ आपके सुमेल किया गया है, नहीं कोई दिया गया है, लेकिन सारे के सारे गलत हैं। तो आपके सही देखिए दिया गया है कि खांसी जो है वो ना कि अनाज का प्रमाण है, बल्कि खांसी एक जनजाति है। अफ्रीका जो है एक महादेश है, मगध जो है प्रथम बड़ा साम्राज्य है और महापाषाणिक संस्कृति दक्षिण भारत है। चौपांडी मांडो अनाज का प्रमाण है। तो ये सब सारे आपके पाठ एक और पाठ दो के इम्पोर्टेंट पॉइंट्स थे, जो आपके यहाँ से सारा पॉइंट्स क्लियर हो गए। आगे के वीडियो में आपको सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट क्लियर होते जाएंगे और साथ ही साथ आपको प्रैक्टिस सेट भी मिलेगा, जो कि मार्केट में जितनी पुस्तकें उपलब्ध हैं उन सब सारी पुस्तकों को प्रैक्टिस सेट भी मिलते रहेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि इस वीडियो की क्या खास बात रही और क्या त्रुटि रही। धन्यवाद।